Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दी Peninsular Drainage System के बारे में। Peninsular Drainage System हमारे Chapter का सेकंड पार्ट है, सेकंड पिलर है। क्यों? क्योंकि जो पहला पार्ट था वो अभी तक हम कंप्लीट कर चुके हैं। कौन सा था पहला पार्ट? तो हमने हिमालयन रिवर सिस्टम को पूरा पढ़ा। हिमालयन सिस्टम में हमने देखा कौन कौन सी रिवर्स को, इंडस को पढ़ा हमने, गंगा को पढ़ा हमने, ब्रह्मपुत्रा को पढ़ा। ये तीन मेजर रिवर्स को हमने पढ़ा, डिस्कस किया, कॉम्प्रिहेंसिवली देखा कि कहां से कौन सी रिवर निकल रही है, सारी चीजें। अब देखो क्या है, अगर आप देखोगे ना तो अभी तक हम मैप पे अगर देखें, मैप से बात करें तो हमने इंडिया का ये वाला Drainage System पढ़ चुके हैं, क्योंकि हिमालयाज पूरे हैं, यहाँ पे पूरी रिवर्स है, इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, ये कंप्लीट हो गया है। अब है क्या अगली चीज, तो ये जो पेनिनसुला ब्लॉक था, पेनिनसुला ब्लॉक में क्या ड्रेनेज पैटर्न है, क्या Drainage System है, उससे हम पढ़ने वाले हैं इस स्पेसिफिक वीडियो में। क्या है, Chapter 2 जब आपने पढ़ा तो आपका आधा काम वहीं पे खत्म हो गया था। अब आपको पता है हमने पेनिनसुला ब्लॉक पढ़ा है, तो ज-, जैसे ही ये शब्द के आगे क्या लिखा, Peninsular Drainage System, तो जिन स्टूडेंट्स ने इमेजिन कर लिया था कि हाँ इस एरिया का पूरा रिवर सिस्टम पढ़ने वाले हैं, तो आप सही लाइन पे जा रहे हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है, ताली बजाओ आपके लिए। क्या है, खुद के लिए बजा लो। क्यों? क्योंकि अब आपको क्या है, शब्द सुनते से चीजें रिलेट करना पड़ेगी। आपने शब्द सुना कि पेनिनसुला रिवर सिस्टम, मतलब ये जो पेनिनसुला प्लेटू है, ठीक है, पेनिनसुला ब्लॉक जो है, इसमें जो रिवर सिस्टम है उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक। अब देखो इसके बारे में हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो जैसे आपका पहला स्टेटमेंट क्या दिया आपकी बुक में, the peninsular drainage system is older than the Himalayan one. अब हिमालयन वन मतलब क्या है कि जो हिमालयन Drainage System है, ठीक है, इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, ये वाला जो Drainage System है, तो यहां पे स्टेटमेंट क्या बोल रहा है कि ये वाला सिस्टम जो है पूरा Peninsular Drainage System, ये, ये जो सिस्टम है ये इससे पुराना है, मतलब ये इससे बड़ा है, ये इससे पहले से है। अब क्यों? नंबर मतलब 5 नंबर का क्वेश्चन चलो आपको यहीं पे दे देता हूं मैं, बहुत ज्यादा इंटरनल क्वेश्चन दे दिया क्या कि why peninsular drainage system is older than the Himalayan one. तो अब आपको यहां पे आंसर लिखना होगा, स्पेसिफिक आंसर लिखना होगा। क्यों? क्योंकि अगर हम बात करें जियोलॉजिकल स्केल पे जाते हैं अगर, ठीक है, टाइम पीरियड पे जाते हैं, तो peninsular block is much older than the Himalayas and northern plains. क्या आपको ध्यान हो तो ये यूरेशियन प्लेट यहां पे थी, इस यूरेशियन प्लेट से इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट टकराई, टकराने के बाद में अपलिफ्टमेंट हिमालयाज, हिमालयाज के बाद में नॉर्दर्न प्लेन्स। अब जब हिमालयाज बने होंगे तभी तो हिमालयन रिवर्स आई होगी, सिंपल सी चीज है। तो उस सेंस में क्या है, ये जो सारा पूरा का पूरा आप हिमालयन रिवर सिस्टम देखते हैं तो ये क्या है, ये बाद में डेवलप हुआ as compare to the peninsular part, ठीक है, जो पेनिनसुला पार्ट है इससे कंपेयर किया जाए तो हिमालयन Drainage System बाद में डेवलप हुआ और पेनिनसुला प्लेट्यू पहले से था, जब इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट पहले से थी, तो ये दिखती बात है कि यहां का Drainage System भी होगा। अब जब प्लेटू है तो उस पर रिवर्स भी तो होंगी ना, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इसके साथ साथ में ये आंसर में आप फिर पॉइंट ऐड क्या करोगे कि क्या एविडेंसेस है, how can you corroborate these points, ठीक है, मतलब इसको कैसे एक्सप्लेन करोगे। तो एक ये भी है, this is evident from the broad largely graded shallow valleys and the maturity of rivers, ठीक है। अब आप पुरानी है ये जो पेनिनसुला प्लेटू है, इसकी जो रिवर्स है वो पुरानी है, ये इन पॉइंट्स के हिसाब से भी प्रूव कर सकते हो। क्यों? क्योंकि यहाँ का जो रिवर सिस्टम है ना पूरा का पूरा, देखो मैंने तो आपको दो पॉइंट बता दिए, एक ओरिजिन के हिसाब से भी अगर आप देखोगे तो पुराना है, और दूसरा क्या है कि अगर आप रिवर्स को आइडेंटिफाई करोगे, जैसे एक रिवर क्या हो गई, गोदावरी रिवर हो गई है, ठीक है, गोदावरी रिवर पेनिनसुला जो ड्रेनेज पैटर्न है उसकी सबसे बड़ी रिवर है गोदावरी रिवर। अब गोदावरी रिवर को आप जब पढ़ते हो तो आपको क्या समझ में आता है कि this is evident from the broad largely graded shallow valley, ठीक है, मतलब वैली जो है रिवर वैली वो क्या है, बहुत ज्यादा ब्रॉड है, बड़ी बड़ी रिवर वैली है, नदियाँ जो है फैल के चल रही है एकदम, ठीक, नदियाँ फैल के चल रही है, इसी के साथ साथ में क्या है शैलो वैली, मतलब बहुत ज्यादा गहराई नहीं है। आप गंगा को देखोगे डुबकी लगाओगे तो नीचे ही नीचे जाते जाओगे, आप बोलोगे पता नहीं सर पाताल में ना गिर जाए, लेकिन यहाँ पे शैलो वैली है, मतलब क्या है कि आप देखोगे कि रिवर घुटने घुटने पानी है, आपके चेस्ट तक पानी है, बस इतने इतने पानी में आप रिवर क्रॉस कर सकते हो, कहीं कहीं पे, सारी जगह नहीं। तो उस तरह से क्या है वैली जो है बहुत ज्यादा डीप नहीं है, डीप की अपेक्षा ब्रॉड है, ठीक है। अब ब्रॉड कब होगी वैली, जब आप देखोगे मान लो जैसे एक हिमालयन स्ट्रीम ओरिजिनेट हो रही है हिमालयाज में, तो वो क्या है स्ट्रीम जब ओरिजिनेट होगी ना तो वो पतली धारा बना के चलेगी, बहुत बड़ी धारा नहीं बनाएगी। लेकिन अगर वही स्ट्रीम एक, एक साल, दो साल, एक हजार साल, एक लाख साल पुरानी हो जाएगी तो पतली धारा क्या होते चली जाएगी, पतली धारा आप देखोगे तो अपना बेड बढ़ाती जाएगी, परसिस्टेंस कंटिन्यूसली काम करते करते वो अपने बेड को बहुत बढ़ा लेगी, ठीक है। तो इस सेंस में ये बताया गया प्लेन का भी एक इफेक्ट होता है कि यहाँ पे प्लेन एरियाज मिल जाते हैं अगर उन्हें, तो प्लेन एरियाज में क्या होगा, अपने आप ब्रॉड हो जाती है। खुद हिमालयन रिवर्स भी क्या होती है, नदर्न प्लेन में आने के बाद में ब्रॉड हो जाती है ना, तो वो मतलब दोनों कंडीशंस में देखने को मिल सकता है। लेकिन रिलेटिवली एक फैक्टर क्या होता है कि जब आप देखते हो जो रिवर पुरानी हो जाती है तो वो अपने बेड को अपने आप बड़ा कर लेती है, ऑटोमेटिकली बड़ा कर लेती है। तो this is evident from the broad largely graded. Graded मतलब क्या है कि टूटा फूटा है और पूरा एक तरह से क्या वो इतनी सालों से चले आ रही है रिवर कि उसने अपने आजू बाजू के पूरे स्ट्रक्चर्स को तोड़ दिया है, शैलो वैली बना ली है। And maturity of rivers, rivers की मैच्योरिटी मतलब क्या है कि काम है एकदम, डेल्टा फॉर्मेशन हो रहा है, बहुत ज्यादा तोड़ताड़ नहीं कर रही है रिवर, ठीक है, बहुत ज्यादा स्पीड से नहीं आ रही है। तो ये, ये जो पॉइंट्स हैं, this points are the evidence which supports the statement की peninsular river system, peninsular drainage system जो it is older than the Himalayan ones. आ गया समझ में? ये, ये हो गया, मैंने आपको ये पॉइंट रिलेट करवा दिए, क्लियर है। आगे देखो क्या है, Western Ghat acts as a water divide in the peninsular river system. This is the most striking feature of peninsular river system. क्या कि जो पूरा पेनिनसुलर रिवर सिस्टम है, तो इस पेनिनसुलर रिवर सिस्टम में वेस्टर्न घाट जो है, ठीक है, यहाँ पे आप देखते हो कंटिन्यूस सीरीज ऑफ माउंटेन जो है वेस्टर्न घाट, ठीक है, महाराष्ट्र से लगा के केरला तक ये वेस्टर्न घाट है। वेस्टर्न घाट क्या कर रहे हैं, एक वाटर डिवाइड का काम कर रहे हैं। वाटर डिवाइड क्या है सर, ठीक है, तो जो लोग अब ऐसा बड़ा मासूम सा चेहरा बना के सोच रहे होंगे सर वाटर डिवाइड क्या, तो लगाना चाहिए तुम्हें तो। क्यों? क्योंकि हम कितनी बार पढ़ चुके हैं वाटर डिवाइड क्या है। वाटर डिवाइड मतलब एक एलिवेशन जिसके बाद से आप क्या देखते हो, वो एक वाटर शेड का काम करता है, इस साइड की रिवर इस तरफ, इस साइड की रिवर इस तरफ। तो आप यहाँ पे अगर देखोगे सारी रिवर्स क्या है, ईस्ट फ्लोइंग है, सब ईस्ट में बहते हुए जा रही है। इसके पीछे और भी कारण है, अभी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। और वाटर वेस्टर्न घाट के इस तरफ जो रिवर है वो क्या है, वो वेस्ट की तरफ जा रही है, ठीक है, वो वेस्ट की तरफ जा रही है। तो ये वाटर डिवाइड का काम कर रहा है इस तरह से, ईस्ट और वेस्ट में सेपरेट कर दिया उसने वाटर्स में। दिखती बात है, स्वाभाविक है ये क्या कि वेस्टर्न साइड में जो रिवर्स फ्लो करने वाली उनका बेड छोटा होगा, उनका course छोटा होगा, क्योंकि एरिया ही नहीं बचा है ना यहाँ पे। लेकिन ईस्ट में जो जा रही है तो वो बड़ी रिवर्स होगी, रिलेटिवली, रिलेटिवली बड़ी होने वाली है, ठीक है, ये हो गया। तो ये ध्यान रहेगा ना वेस्टर्न घाट कैसे वाटर डिवाइड का काम कर रहे हैं। आगे क्या है कि यहाँ पर जितने भी आप मेजर रिवर्स देखोगे तो वो क्या है, ये गोदावरी, कृष्णा, कावेरी सब ईस्ट फ्लोइंग है, बट देयर आर एक्सेप्शंस। क्या है, most of the major peninsular rivers except Narmada and Tapi flows from west to east. तो अधिकतर मेजर रिवर वेस्ट से ईस्ट जा रही है, ऐसे वेस्ट से ईस्ट जा रही है, कृष्णा, पेनार, कावेरी, ठीक है, ये सारी रिवर्स। लेकिन एक्सेप्शन बड़ी रिवर में अगर बात की जाए तो बड़ी रिवर जो है, जो मेजर रिवर है, तो दो मेजर रिवर ऐसी हैं जो वेस्ट से ईस्ट नहीं जा रही है, ईस्ट से वेस्ट आ रही है। वो कौन कौन सी है ईस्ट से वेस्ट आने वाली? तो एक है नर्मदा, दूसरी है तापी। नर्मदा और तापी ध्यान रखना, अभी आगे पढ़ेंगे इनके बारे में हम। तो नर्मदा रिवर और तापी रिवर जो है, तो ये दो, आ, ये again these rivers are sandwiched between the mountain ranges. तो जैसे क्या देखोगे, ऊपर क्या है नर्मदा के विंध्याचल, नीचे सतपुड़ा, विंध्या और सतपुड़ा के बीच में फंसी हुई है नदी, तो वो क्या कर रही है, और रिफ्ट वैली में है वो, ठीक है, दोनों माउंटेन्स के ब्लॉक माउंटेन्स जो है उनके बीच में जो रिफ्ट वैली बनी है, जैसे कह सकते हैं एक डिप्रेशन बना है ना, जैसे एक माउंटेन ये है, एक माउंटेन ये है, इसके बीच में जो डिप्रेशन बना है, तो ऐसे डिप्रेशन में से बहते हुए आ रही है रिफ्ट वैली में से। तो नर्मदा रिवर जो है वो स्लोप उसको किधर मिल गया है, उसको स्लोप मिल गया है ईस्ट से वेस्ट की तरफ, तो ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर हो गई है। ठीक वैसे ही कहानी तापी के साथ है, ऊपर सतपुड़ा है, नीचे आप देखोगे तो डेक्कन प्लेटू की हिल्स आ गई है, तो वो इस तरफ बहते हुए आ रही है, ठीक है, ये ध्यान रहेगा ना। तो ये पूरे जो इंपॉर्टेंट मेजर पॉइंट्स थे पेनिनसुला रिवर के, जिस तरह से मैंने आपको हिमालयन ड्रेनेज पैटर्न में मेजर पॉइंट समझा दिए थे कि वहां की रिवर जो है पेरिनियल होती है, ठीक है, उनका अपर course, लोअर course और, अ, ओल्ड मतलब नीचे मिडिल course और लोअर course में क्या फीचर्स बनाती है, स्ट्राइकिंग फीचर्स, तो सारी चीजें हमने डिस्कस करी थी। ठीक उसी तरह से हमने यहाँ पे एक कह सकते हैं कि आप कि एसेंस निकाल लिया कि अच्छा पेनिनसुलर Drainage System, जब इन जनरल आप पूरे पेनिनसुलर Drainage System की बात करते हो तो क्या-क्या वहां के फीचर्स हैं, तो क्या-क्या फीचर्स पॉइंट फिंगर टिप्स पे क्या होना चाहिए। वेस्टर्न घाट वाटर डिवाइड का काम करता है, अधिकतर रिवर्स ईस्ट में फ्लो करती है, ठीक है, वेस्ट में फ्लो करने वाली रिवर छोटी-छोटी ही होगी, बट देयर आर एक्सेप्शंस। तो जो दो बड़ी रिवर है वो कौन-कौन सी, नर्मदा और तापी है, ठीक है, इतनी चीजें ध्यान रहेगी। ये पुराना सिस्टम है as compare to the Himalayan drainage system, इतनी चीजें ध्यान रखना। अब आगे देख लो और क्या है। तो जैसे अब यहाँ पे क्या दिया गया है कि Chambal, the Chambal, the Sindh, the Betwa, the Ken, the Son originating in the northern part of peninsula, ठीक है, belongs to Ganga river system. अब देखो यहां पे कुछ इंटरेस्टिंग चीजें हैं, ये मैंने आपको पहले भी बताई थी आपको जब हिमालयन ड्रेनेज पैटर्न बता रहा था कि कुछ रिवर्स जैसे चंबल, बेतवा, ठीक है, अ, सोन, केन, ये जो रिवर्स है, तो ये रिवर क्या हो रहा है, ओरिजिनेट कहां हो रही है, तो इनके सारे ओरिजिनेशन पॉइंट अगर आप देखोगे तो ये रिवर ओरिजिनेट तो पेनिनसुला प्लेट्यू में हो रही है, लेकिन इन्हें किसका पार्ट माना जाता है? हिमालयन ड्रेनेज पैटर्न का पार्ट माना जाता है। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली जैसे गंगा आ रही है तो गंगा के साथ में सब मर्ज हो रही है, यमुना गंगा इनमें सब मर्ज हो रही है। तो इन रिवर्स में जब मर्ज हो जा रही है ना, और पानी वो फिर किसके साथ बहता जा रहा है उनका? हिमालयन रिवर के साथ में। तो दो they are originating in peninsula part of the India, ठीक है, इंडिया के पेनिनसुला पार्ट में सेंट्रल हाईलैंड्स में ओरिजिनेट हो रही है, लेकिन वो किसका पार्ट हो जाती है? हिमालयन रिवर सिस्टम का। उसके अलावा जितनी भी रिवर है पेनिनसुला में ओरिजिनेट हो रही है वो पेनिनसुला का ही पार्ट रहती है, ठीक है। ये मतलब क्या है, ऐसा है जो घर का ना घाट का टाइप से हो जाता है ना, वैसी रिवर है, लेकिन अब क्या करें, वो ओरिजिनेट पेनिनसुला में हो रही है लेकिन जाके मिल किसमें रही है? हिमालयन ड्रेनेज पैटर्न में जाके मिल रही है, ठीक है। अब देखो अगला क्या है, तो the other major river system of peninsula drainage are the Mahanadi, Godavari, Krishna, Kaveri, ये ध्यान रखो आप। अब क्या है, इसके अलावा जो हम पेनिनसुला प्लेट्यू में जो मेजर कह सकते हैं कि ड्रेनेज पैटर्न पढ़ेंगे तो महानदी रिवर का पढ़ेंगे, ठीक है। महानदी के बाद में जैसे गोदावरी का पढ़ेंगे, गोदावरी के बाद में कावेरी, कावेरी के बाद में कृष्णा। तो ये दूसरी जो मेजर रिवर्स हैं पेनिनसुला इंडिया की, या फिर कह सकते हैं पेनिनसुला रिवर में ये चार मेजर रिवर्स ऐसी हैं जो एक जैसा पैटर्न ईस्टवर्ड फ्लोइंग है, ये सारी चीजें हैं, उनके बारे में हम स्पेसिफिकली पढ़ेंगे जो मेजर रिवर्स हैं, ठीक। तो आगे सब्सिक्वेंटली हम Chapter में इनके बारे में पढ़ने वाले हैं, सारी रिवर्स को एक साथ पढ़ लेंगे। ये हो गया। अब देखो क्या है, peninsula rivers are characterised by fixed course. अब देखो मैंने आपको बताया क्या है, शैलो वाटर्स में बहते हुए जा रही है, कोई बहुत ज्यादा क्या है मैच्योरिटी दिखा रही है रिवर्स, तो वो शिफ्टिंग नहीं होती, चैनल शिफ्टिंग नहीं होती जैसे ब्रह्मपुत्र और गंगा की होती है। क्यों? क्योंकि उतना ज्यादा पानी भी नहीं है इनके पास। एक कारण क्या हो जाता है कि ये नॉन पेरिनियल है, सीजनल है, मतलब बारिश बारिश में पानी मिलता है, जितना पानी मिलता है उतना लेके जाती है, समुद्र में डाल देती है, भोली भाली सी नदियां हैं, ठीक है। तो ये क्या है, peninsula rivers are characterised by fixed course, वो अपना ज्यादा चैनल शिफ्ट नहीं करती है, ठीक है, फिक्स्ड course में बहती रहती है। In the absence of meanders, meanders भी नहीं बनाती बहुत ज्यादा। क्यों नहीं बनाती मियांडर्स? अब देखो मियांडर्स कहां बनते हैं, इस चीज को ध्यान रखना, एकदम प्लेन एरिया में, प्लेन एरिया में जहां पे क्या हो, जहां पे डिपोजिशन होता हो बहुत ज्यादा सेडिमेंट्स वगैरह का। लेकिन ये जो रिवर्स हैं तो ये बहुत ज्यादा पहाड़ों से निकल के भी नहीं आ रही है, तो बहुत ज्यादा सेडिमेंट्स भी लेके नहीं आ रही है, और उसके बाद में ये प्लेटू के ऊपर बह रही है, ठीक है। प्लेटू के ऊपर जब बह रही है ना, तो उसके चलते क्या है कि वहां पे इनको सरफेस जो मिलता है तो बहुत स्ट्रॉन्ग सरफेस मिलता है, और प्लेन्स में एलुवियल पार्ट होता है, इस कारण से मियांडर्स बन जाते हैं। लेकिन प्लेटू पे मियांडर्स बनना एक ये भी डिफिकल्टी होती है। तो ये क्या है कि सीधे सीधे बहते हुए जाती है, अपनी शैलो वैली में आराम से बहते हुए निकलते जाती है, and non perennial flow of water, पानी भी इनको साल भर नहीं मिलता है, ठीक है। तो पानी साल भर नहीं मिलता, इस कारण से क्या होता है कि वो गर्मियों में सूख सी जाती है, मतलब उनका जो बेड रहता है बहुत बड़ा दिखता है, वो छोटा सा हो जाता है, वो तो बारिश में कहीं पानी आता है तो वापस से फिर वो फ्लो करने लगती है।
ये कहानी है पेनिनसुला रिवर्स की। एक्सेप्शन है लेकिन दो, कौन कौन से? Narmada and Tapi. Narmada and Tapi जो है तो नॉन पेरिनियल नहीं है, ये पेरिनियल टाइप से है। Though they are not originating from Himalayas, Himalayas से ओरिजिनेट नहीं होती है, फिर भी उसमें साल भर पानी रहता है नर्मदा में, ठीक है। नर्मदा नदी जो है, नमामि देवी नर्मदे प्रोजेक्ट के बारे में भी आगे बताऊंगा मैं आपको। तो नर्मदा नदी के अंदर क्या होता है, ठीक है, बहुत सारे लोगों की श्रद्धा जुड़ी रहती है, खास करके मध्य प्रदेश की लाइफलाइन माना जाता है इस नदी को। तो लोगों का मतलब आप यहां पे क्या देखोगे कि ये नॉन पेरिनियल नहीं है, पेरिनियल है, though it is not originating from Himalayas. तो ये अमरकंटक प्लेटू में कुछ ऐसी विशेषता है जिसके चलते क्या है वो कंटिन्यूसली धीरे धीरे पानी देता रहता है नर्मदा नदी को। तो ये नर्मदा नदी की कहानी है जिसे हम पढ़ेंगे आगे चैप्टर में सब्सिक्वेंटली, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक बेसिक स्केच बता दिया है पेनिनसुला Drainage System के बारे में। I hope you enjoyed it. सारी चीजें आपको समझ में आई है, अब आपका एक फाउंडेशन बन गया है। आगे हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि आखिर पेनिनसुला रिवर सिस्टम ओरिजिनेट कैसे हुआ, जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है, ठीक है, उसका इवोल्यूशन समझेंगे। इवोल्यूशन समझते हैं, फिर उसके बाद में हम सारी रिवर्स को भी समझेंगे। फाइन, तो किसी प्रकार के डाउट है feel free to ask in comment section. I hope you enjoyed it, सारी चीजें समझ में आई है। Magnet Brains पे आपको इसी तरह से आपके सिलेबस के और भी सारे सब्जेक्ट्स, टॉपिक्स, कंप्लीट सिलेबस आप यहां पे कर सकते हो अपना, ठीक है। कंप्लीट सिलेबस वीडियो लेक्चर्स के थ्रू आप क्या कर सकते हो, पढ़ सकते हो, समझ सकते हो। आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बताना है बस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.